सितंबर को हुए CG TET 2022 की मॉर्निंग शिफ्ट का पर्यावरण की महत्वपूर्ण एवं संभावित प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, शिक्षक आकलन के किस उपकरण के अंतर्गत बच्चे की सीखने में प्रगति की जानकारी एकत्रित कर उसका रिकॉर्ड रखते हैं? इसका संभावित आंसर है पोर्टफोलियो। दूसरा क्वेश्चन है, रीमा आज पर्यावरण की कक्षा में जड़ विषय पर चर्चा करेगी, वह इनमें से किस समूह की वस्तुएं कक्षा में लेकर आएगी? तो इसका सही आंसर है डी, गाजर, चुकंदर, मूली, क्योंकि ये तीनों जड़ है। 123 का क्वेश्चन देख लेते हैं। एक पारिस्थितिक तंत्र के अपघटक है। इसका आंसर सी, कार्बनिक पदार्थों को कार्बनिक पदार्थों में बदलती हैं। 124 नंबर का क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में बच्चों से खुले प्रश्न पूछने का मुख्य उद्देश्य है। तो बी, बच्चों में अपसारी चिंतन का विकास करना। 125 नंबर का क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत विज्ञान और सामाजिक विज्ञान को सम्मिलित किया गया है। इसका उद्देश्य है ए, विद्यार्थी को इस योग्य बनाना कि वह अपने पर्यावरण को समग्रता के साथ समझ सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन के पारिस्थितिक तंत्र में कवक को किस समूह में रखा गया है? तो सी, अपघटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी अपने अक्ष पर एक घूर्णन करीब खाली स्थान में पूरा करती है। तो 24 घंटे, बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सजीव में श्वसन से संबंधित अंग है। इसका सही आंसर बी, गलफड़े, त्वचा, फेफड़े। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण का भौतिक घटक नहीं है? तो इसका आंसर सी, कवक है। इनमें से कौन सा समूह प्राथमिक उपभोक्ता है? बी, गाय और खरगोश, यह दोनों शाकाहारी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा प्राकृतिक और सामाजिक अंतःक्रिया का उदाहरण नहीं है? तो इसमें सामाजिक अंतःक्रिया, पेड़ों को काटना, बांध का निर्माण, खुदाई, ये तीनों हैं। इसमें नहीं पूछा है तो सी, नवीन विद्यालय प्रारंभ करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दहेज प्रतिषेध अधिनियम कब लागू हुआ? इसका आंसर है जुलाई 1961। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन में परिवार महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है क्योंकि सी, यह वास्तविक स्थितियों में सीखने के अवसर उपलब्ध कराता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक व्यक्ति के मसूड़ों से खून निकलता है, उसे थकान महसूस होती है, यह किस रोग का लक्षण है? हम्म, इसका संभावित आंसर हो सकता है रिकेटेश डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गीता रमन की पत्नी है, देव गीता का इकलौता भाई है। यदि रितु गीता की पुत्री है तो देव रितु से क्या रिश्ता है? इसका सही आंसर है बी, मामा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा विद्यार्थी के उचित व्यवहार में वृद्धि करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? डी, प्रशंसा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन की कक्षा का प्रारंभ कुछ प्रश्नों से किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्रश्न पूछने का सही परिप्रेक्ष्य नहीं है? तो इसका आंसर डी, बच्चों का चिंतन प्रकरण तक सीमित किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरण अध्ययन में कहानियों को एक शिक्षण शास्त्र की तरह उपयोग किया जाता है। ए, बच्चों में कल्पना शक्ति का विकास, बच्चों की एकाग्रता बढ़ती है, बच्चों को इतिहास का ज्ञान होता है। डी, बच्चे कक्षा में सक्रिय नहीं होते। तो इसका सही आंसर है बी, ए बी सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राथमिक स्तर पर मानचित्रांकन सिखाने से किस कौशल का सबसे अधिक विकास होता है? तो इसका सही आंसर है डी, स्थान, दूरी और दिशाओं को समझने की समझ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा कथन कक्षा में आयोजित गतिविधि से संबंध में गलत है? तो ए, गतिविधि समूह में ही की जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के लड़के व लड़कियों के विवाह के लिए सबसे कम उम्र है। बी इक्कीस वर्ष, अठारह वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में शिक्षिका ने अदरक को तना कहा क्योंकि? बी इसमें पर्व और पर्व संधियां होती है। तिरालीस का, इनमें से खाद्य श्रृंखला का सही क्रम कौन सा है? इसका सही आंसर है सी घास खरगोश शेर। क्वेश्चन, पर्यावरण की पाठ्य पुस्तक के संबंध में कौन से कथन सही हैं? पाठ्य पुस्तक में परिभाषाओं को शामिल किया जाए। बी बच्चों को खोज के अवसर दें। सी तथ्यात्मक जानकारी की अधिकता हो। डी आलोचनात्मक चिंतन को बढ़ावा देने वाले हो। इसका सही आंसर है बी और डी ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, मच्छरों के द्वारा फैलने या होने वाले रोग हैं। सही आंसर है मलेरिया, डेंगू, चिकुनगुनिया। दिए गए कथन के संबंध में सही विकल्प का चुनाव करें। तो कक्षा में बच्चों द्वारा की गई गलतियां ये बच्चों को समस्या का समाधान करने में सहायता करती है। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी रुके हुए पानी से हो सकती है? इसका सही आंसर है मलेरिया। निम्नलिखित में से कौन सा कथन रचनावादी दृष्टिकोण के बारे में सही है? तो बी सीखने में सामाजिक सहभागिता महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन, इनमें से कौन सा पर्यावरण अध्ययन में रचनात्मक आकलन है? डी बच्चों से क्रियाकलाप करवाना और अवलोकन को दर्ज करना। एनसीएफ 2005 ने पर्यावरण अध्ययन के लिए निम्नलिखित में से कौन सी अनुशंसा नहीं की है? इसका सही आंसर है बी बच्चों के भाषीय कौशल का विकास होना चाहिए।